नमस्कार में हुआ मदासीफ और आप देख रहे हैं SPN 9 News मलेका खरजून अध्यक्ष बने नहीं कि उनके इस्तिफिक की चर्चा हो गए अध्यक्षपत की शपत ली नहीं कि छिन्नी की बात हो गए दस्वों को मैं इस सवाल का जवाब देऊंगा इसमें कोई शक नहीं चौकाने वाले सवाल हैं हैरान करने वाले सवाल हैं कि भाई ये सवाल आये कहां से हैं कहां से आये किसे ने बताये सोशल मेडिया पर क्यों चर्चा हो रही है उससे पहले मलेका खरजून साहब का वो वियान देखाते हैं जब उन्होंने जीत दर्च की जबर्दस जीत दर्च की और उसके बाद तमाम देश के दिगजों ने उन्हें बढ़ाई दी और उसके बाद किस तरीके से मुदी सरकार पर हमला करते दिख रहे हैं मलेका खरजुन सहाब वो पहले तस्वीरे हम आपको दिखाना साकते हैं और तो यह शशी ठरूर के साथ सथ, यह सवाल आ रहे हैं कि सोनिया का ने उनका इस्तिफा ले सकती हैं, अध्यक्षपत से हटा सकती हैं, आखर इन सवालों की चर्चा क्यों हो रही हैं, पहले देखिए, खगरे साथ किस तरीके से मुदी सरकार पर हमला बोल रहे हैं, अध्यक्ष तो इसलिए मुझे वक्त पे आपके सामने हाजर होने का समय नहीं है तो इसलिए फिर एक बार मैं आपसे माफी मांग के अपने शब्दों को आगे बढ़ाऊंगा आजादे के पचातर साल के इत्यास में भारती राश्टरी कॉंग्रिस ने लगातार इस देश की डिमोकरसी को मजबूत किया और समिदान के रक्षा की आज जब डिमोकरसी खत्रे में हैं समिदान पर हमला बोला जा रहा है और हर इंस्टूशन को तोड़ा जा रहा है तो कॉंग्रेस पार्टी ने राश्टी स्थर पर और्गनाइजेशनल एलेक्शन्स करवा कर देश की डिमोकरसी को मजबूत करने का एक्जामपल पेस किया है कॉंग्रेस प्रेसिडेंट के चुनाव के सफल आयोजन के लिए मैं पार्टी के सभी डेलिगेट्स सीनियर लीडर्स वर्कर्स और जो कोई भी इस कारेक्रन से जुड़े हैं उन सब को मैं दन्वाद करता हूँ आप सबने डेमोकरसिक प्रोसेस में हिस्सा लेकर कॉंग्रेस को मजबूत किया है अपने सुना अदेक्षपत को और आपने देखा कि किस तरीके से मोधी सरकार पर हमला बोलते हुए साफ शब्दों में कह रहे हैं कि भाई देश को बरबाद कर दिया लोकतंतर खत्रे में हैं संबिधान खत्रे में हैं और आज वाकई में मोधी सरकार से जो अमीदे थी उस पर पाने फिर गया हम इसी चुनातियों से लरेंगे और उनको हरा कर दिखाएंगे परहाल सशी थरूर साब एक हजार सीट वोट लाते हैं और उसके बाद इस तरह से मुस्कुराते हैं कि खटगे साहब भी हैरान हो जाते हैं सोनिया गांदी भी हैरान हो जाती है कि इसकी वज़ा क्या हो सकती है मैं उन सवालों का जवाब दूँ जो शुरूरात में हमने किया लेकिन उससे पहले आप शशी थरूर का ये वीडियो देखे अच्छी बाते देखे आपको पता है कि आज कांग्रिस पार्टी के करीब 900 से ज्यादा अंग हमारे डेलिगेट्स हमारे PCC डेलिगेट्स करीब 9000 9000 माफ कीजे आज दिने लिया कि मलेक अजुन खर्गे साहब हमारा नया अध्यक्ष होगा मैं कबर खबर सुनके उनके घर गए और उनको मेरी बढ़ाई सुना दी वो बहुत मेरे वरिश नेता है मैं उनके साथ काम भी किया हूं लोग सभा में कैसे मैं आप सब को पहली भी बताया था हम लोग कालीग्स ऐसा ही होगी है और मैं खुश हूँ कि इस चुनाव के बाद कांग्रिस पार्टी को एक नया अध्यक्ष के लीडर्शिप और नित्रित्वा और गाइडन्स से आगे बढ़ने का मौका मिलेगा मैं ये भी कहूंगा आप लोगों से कि मैं बहुत आभारी हूं कि इतने सारे कांग्रिस कार्यकरता हैं ने मुझे समर्थन दिये जिन में से एक हजार से ज्यादा मद्दान देने वाले हमारे डेलिगेट्स भी थे और बहुत सारे जो शायद वोट देने का हक नहीं था लेकिन कांग्रिस पार्टी की भलाएकिने काम करने वाले मुझे हर प्रदेश में आके समर्थन दिये मेरे साथ निकले और हर जगह में जैसे अब आज भी देखते हैं मेरे साथ रुके मुझे जिस किसम के मौरल सपोर्ट दिये मैं इसके लिए आभारी हूँ मेरे ख्याद में हमारे कार्य करताओं हैं हमारे पार्टी का असली गुरूर और मैं कहूंगा कि हमारे कार्य करताओं के काम से ही पार्टी आगे बढ़ेगी और मैं खुश हूँ कि उनको इस इस विशे से सारी इस चुनाव से उनको भी एक मौका मिला हमारे पार्टी के से उनके ही काम से हमारे पार्टी का भविशे बनने में एक बहुत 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 बड़ा भूमिका लेना मैं चाहता हूं की पार्टी उनकी भी आवास सुने मैं चाहता हूं की घरगे साब का विजय हम सब मान ले की कांग्रेस पार्टी के जीत है मैंने शुरुवात से ही कहा यह कोई व्यक्तिक का विशेन है मैं मेरे लिए कुछ नहीं चाहता हूं कि पार्टी मजबूत बने क्योंकि भारतिय मजबूती के लिए एक कॉंग्रिस मजबूत होना बड़ी ज़रूरी है तो इसी स्पिरिट में और इसी उदेश से मैं लड़ा और जो भी इस लड़ाए में भाग लिए उनको मेरे बढ़ाई और मेरे और माई ग्रैटिटूड पर बताना चाहता हूं मैं उससे अभी रुकूंगा क्योंकि अगर आपनों को प्रशन होंगे तो शायद उसके लिए जवाब दे दूँगा लेकिन मेरे मन में यह बहुत अच्छा हुआ कॉंग्रिस पा असर पड़ेगा मेरे ख्याल में क्योंकि हमारे कार्यकरतां भी जाग गए हैं सब लोग तयार हैं बीजेपी के चुनावती को निपटने के लिए और मैं भी काफी कॉन्फिरेंट हूं कि हमारी पार्टी आप लोगों को हमारी काम्याबी दिखाई सकेंगे अपने देखा दोनों वीडियो को आपने देखा समझ गए होंगे कि चली अधिक्षपत की महामारी हंगामे के बीच का ये वीडियो तो आया लेकिन अब सवाल उठ रहे हैं कि जिस तरीके से राहूल गांधे का जो सफर था सोनिया गांधे का जो सफर था अगर वैसा ही सफ पर जो है अगर खट के साब का रहता है नराजगिया नेताओं के बीच में रहते इस्तिफ़े का दोर शुरू रहता है तो सायद सोनिया गांधे उनसे इस्तिफ़ा ले भी सकती है अधिक पत्षीन भी जा सकता है सवाल ये भी आया कि अगर जो है चुनाब के नतीजे अगर और ओक पियूँड़ कर दू कि अ कर दो कर दो कर दो